चमबा में HRTC के लापता कैशिर और अमिसर के गुर्पी सिंग की तलाख्ष में पुलिस ने शुक्रवार को रावी नदी से लेकर चमेरा जलाशे में घंटों सर्च ओपरेशन छेड़े रखा इस दोरान रावी में पानी का बहाव तेज होने के कारण पुलिस को कोई सफलता नहीं मिल पाई करीब पांच खंटे तक चले सर्च ओपरेशन के दोरान पुलिस के जवानों और कमांडों दस्ते ने नदी का चपपा चपपा खंगाल डाला इस बीच लापता कैशियर के परीजन भी अपने सतर पर तलाश में जुटे रहे चार दिन बीच जाने के बाद भी लापता नरेंदर कुमार और गुरपरीज सिंग का कोई पता नहीं चल पाया है बताते चलें कि 29 जून को HRTC में कारेरत कैशियर नरेंदर कुमार डुटी के दौरान अचानक गायब हो गया था इससे अगले ही दिन अमरे सरकाग गुरपरीज सिंग भी बालू के पास कार में सुसाइड नोट छोड़कर लापता हो गया था इन दोनों की परिजनों ने पुलिस को गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्च करवाई थी और पुलिस दोनों की तलाश के लिए चपपा चपपा खंगाल रही है अजया थाओ बालू के लाओ पुलिस दोनों के लिए पुलिस दोनों की तलाश का बालू के लिए खंगाल रही है अजया थाओ पुलिस दोनों की तलाश के लिए खंगाल रही है अजया थाओ पुलिस दोनों की तलाश के लिए खंगाल रही है दिवाह मार्शल टीवी के लिए चमबा से दीपक शर्मा के रेपोर्ट अजया थाओ एपुलिस दोनों की तलाश का बालू तलाश के लिए खंगाल रही है झाल झाल झाल